बच्चे हिंदू होंगे या मुसल्मान सवाल पर भड़क गई देवोलीना बोली आप होते हैं कौन। टीवी की टॉप अक्ट्रेस देवोलीना भट अचार जी गोपी बहु के किरदार से सब के दिलों में छा चुकी है। हाली में देवोलीना ने अपनी सीक्रेट वेडिंग से सब को चौका दिया। 14 दिसेंबर को देवोलीना ने जिम ट्रेनर शाह नवाज से शादी रचा कर नई जिन्दगी का आगाज किया। शादी की तस्वीरे सोशल मीडिया पर शेयर करके देवोलीना ने फैंस को अपनी सीक्रेट वेडिंग की जानकारी दी और अपने पती से भी फैंस को मिलवाया। अब अलग धर्म होने की वज़ा से यूजर्स उन्हें ट्रोल कर रहे हैं जिस पर देवोलीना ने करारा जवाब दिया है। दरसल देवोलीना पिछले दो साल से जिम ट्रेनर शाहनवाज को डेट कर रही थी। काफी समय तक रिलेशन्चिप निभाने के बाद देवोलीना ने शाहनवाज संग सीक्रिट शादी रचा कर सभी को हैरान कर दिया। देवोलिना की शादी से सभी हैरान तो है लेकिन शानवाज के मुस्लिम होने पर कई लोग आक्टरस को ट्रोल भी कर रहे हैं एक यूजर ने देवोलिना का मजाक उड़ाते हुए उनसे पूछा था कि उनका बेबी हिंदू होगा या मुसल्मान यूजर ने तो अपना यह ट्विट डिलीट कर दिया लेकिन देवोलिना ने हेटर को मुहतोर जवाब दिया है जी हाँ आक्टरस ने इस भध्य कमेंट के जवाब में लिखा है कि मेरे बच्चे हिंदू होंगे या मुसल्मान आपको इससे क्या अगर आपको इतनी चिंता हो रही है तो बहुत सारे अनात आश्रम है जाइए अडॉप्ट कीजिये और अपने हिसाब से धर्म और नाम चुनिये मेरा पती, मेरा बच्चा, मेरा धर्म, मेरे नियम आप यह सब्ते करने वाले होते हैं कौन अभी नेतरी देवोलिना की बात करे तो वह अपनी शादी से काफी खुश नजर आ रही है उन्होंने अपनी शादी के फोटो सोशल मीडिया पर फैंस के साथ शेयर करते हुए लिखा था कि अगर चिराग लेकर भी ढूनती तो उन्हें ऐसा पती नहीं मिलता देवोलिना और शाहनवास की वेडिंग के फोटो सोशल मीडिया पर अब तक वाइरल हो रहे हैं अक्टरस को फैंस और सेलिप्स ने धेर सारा प्यार और बधाया भी दी लेकिन कुछ लोग इंटर रिलीजन शादी करने पर कपल को ट्रोल कर रहे हैं खबर छूट न पाए